हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। b.ed entrance examination 2022 के लिए ये वीडियो है। इसमें हम आपसे 20 जीके का क्वेश्चन करते हैं और ये सीरीज हम लोग कंटिन्यू करते हैं। आप लोगों का रिस्पांस अच्छा है। 20 क्वेश्चन हम इसमें करेंगे। आपका टारगेट ये है कि 50 क्वेश्चन आपको करेक्ट करना है, ठीक है। नहीं भी करा नहीं भी कर पाते हैं तो कोई समस्या नहीं है, लेकिन जितने भी क्वेश्चन मैं करवाता हूँ इन 20 क्वेश्चन को एटलीस्ट ये इस वीडियो में आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि इन फ्यूचर में अगर वो क्वेश्चन मिलता है तो आप गलती नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन आप पहला ही क्वेश्चन है आपका पॉलिटी का है। क्वेश्चन क्या है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति के द्वारा वित्तीय आपातकाल लागू किया जाता है, ये किया जा सकता है। आपको पता है आपातकाल तीन आपातकाल हैं, कौन कौन से, 352, ठीक है, 356, 360, ठीक है, 352, 356, 360। अब 352 जो है इसको बोलते हैं राष्ट्रीय आपातकाल, ठीक है। कौन सा आपातकाल? राष्ट्रीय आपातकाल। राष्ट्रीय आपातकाल तीन बार लागू हो चुका है इंडिया में। कब कब लागू हुआ है? एक हुआ है उन्नीस सौ बासठ में, एक हुआ है उन्नीस सौ इकहत्तर में, एक हुआ है उन्नीस सौ पचहत्तर में, ठीक है। ये वाला जो लागू हुआ था उन्नीस सौ बासठ में, तो भारत और चीन के बीच में युद्ध हुआ था। और उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ पचहत्तर ये दोनों इंदिरा गांधी की सरकार में लगा हुआ था। तो ये वाला क्वेश्चन काफ़ी बनता है, इसलिए मैं बता देता हूँ। इंदिरा गांधी उसमें प्रधानमंत्री थी, ठीक है, क्लियर है। उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर। उन्नीस सौ पचहत्तर में आप लोगों को पता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध हुआ था, ठीक है। और आंतरिक अशांति के लिए, मतलब राष्ट्रीय आपातकाल लगा था, आंतरिक अशांति नहीं, राष्ट्रीय आपातकाल लग गया था उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर में, ठीक है, इंदिरा गांधी सरकार में। क्लियर हुआ। उसके बाद three fifty six, three fifty six, ठीक है, ये होता है आंतरिक अशांति, ठीक है। उसके बाद आपका, और ये जो 356 है ये आपका कंटिन्यू लगता रहता है हर एक स्टेट में। उसके बाद 360, 360 क्या है? ये है आपका वित्तीय आपातकाल। और वित्तीय आपातकाल अभी तक एक बार भी नहीं लगा है, जीरो बार आप बोल सकते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन बनता है कि वित्तीय आपातकाल कितनी बार लग चुका है, तो अभी तक वित्तीय आपातकाल नहीं लगा है। ओके डियर, क्लियर हो गई ये चीज़ें। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? काफ़ी रिपीट वाला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। गदर पार्टी के संस्थापक कौन है? सोहन सिंह भकाना।
तो गदर पार्टी का जन्म कहाँ हुआ था? अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को के स्टोरियो में 1913 में अंग्रेजी साम्राज्य को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए के उद्देश्य से यह पार्टी बनाई गई थी, गदर पार्टी के। उसके संस्थापक मैंने आपको बता दिया सर सरदार सोहन सिंह भकना, जिसमें आपके आ, लाला हरदयाल भी शामिल थे। तो ये भी एक क्वेश्चन बन जाता है। नेक्स्ट है आपका ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन किस वर्ष हुआ था? इजी लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 1600 ईस्वी में महारानी एलिजाबेथ प्रथम के घोषणा पत्र के दौरान ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आया था व्यापार करने के लिए, और उनका जो मुख्य उद्देश्य था वो धन को क्या एकत्रित करना। उसी उद्देश्य से ये लोग आए ही थे कि इंडिया में हम लोग व्यापार करेंगे और जो भी धन संपदा होती होगा वो सब लूट के हम ले जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हिमालय पर्वत श्रृंखला किस प्रकार की पर्वत श्रेणी में आता है? ये जो क्वेश्चन है ना डियर, रिपीट वाला इतना अच्छा क्वेश्चन है कि ये रिपीट होता है, और आप लोग को याद रखना है कि जो हिमालय पर्वत है वह आपका एक वलित पर्वत है। कैसा पर्वत है? वलित पर्वत है, ठीक है। ये जो पर्वत श्रृंखला है यह भारतीय उपमहाद्वीप और तिब्बत को अलग करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य से आने वाली किरणों से मुख्यतः कौन सा कर्क रोग होता है? कर्क रोग मतलब होता है कैंसर। तो भैया कैंसर, सूर्य से जो किरणें आती हैं उनसे कौन सा कैंसर होता है? फेफड़े का कैंसर होता है या लीवर का होता है या मुख में हो जाता है या फिर त्वचा कैंसर होता है? तो इसका जो जवाब है वो है स्किन, स्किन कैंसर होता है, त्वचा कैंसर होता है, ठीक है। पराबैंगनी किरणें जो होती हैं, अल्ट्रावायलेट जो किरणें होती हैं, डायरेक्ट अगर जो हमारे शरीर से अगर उनका संपर्क होता है तो ये बीमारी हमें हो जाती है, ठीक है, कैंसर रोग होता है। क्लियर हो गया ये त्वचा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा स्तनपायी विशालतम है? इजी क्वेश्चन है, वेल, ठीक है, ऑप्शन ए वेल। वेल क्या है? एक मछली, मछली है। आ, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आरएनए का संक्षिप्त रूप, मतलब आरएनए का फुल फॉर्म पूछ रहे हैं। आरएनए, आरएनए डीएनए आपको दोनों फुल फॉर्म याद रखना है। आरएनए क्या है डियर? राइबो न्यूक्लिक एसिड, और डीएनए का फुल फॉर्म क्या है? डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। इसी में डीऑक्सी लगा देंगे तो डीएनए बन जाता है, डीऑक्सी, डीऑक्सी, ठीक है, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड, तो ये डीएनए हो गया, और आरएनए का राइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, क्लियर है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस स्थान पर एक वस्तु का भार सर्वाधिक होता है? ध्रुव रेखा। कहाँ पर किसी जो कोई भी वस्तु है उसका भार सर्वाधिक होता है तो ध्रुव रेखा पर, ऑप्शन ए। इसको आपको भूलना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है आपका इकोनॉमिक का क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा भारत के ऋण नियंत्रण का एक प्रकार नहीं है? ऋण नियंत्रण का एक प्रकार नहीं है। ऑप्शन डी देख रहे हैं आप, परिवर्तनीय लागत आरक्षित निधि अनुपात, ऑप्शन डी। 27, निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्म आर्थिक चर का एक उदाहरण है? सूक्ष्म आर्थिक चर का एक उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर 27, राष्ट्रीय आय, रोजगार, सकल आपूर्ति, उपभोक्ता संतुलन। 27 राइट आंसर क्या है आपका? उपभोक्ता संतुलन, ठीक है, ऑप्शन डी। उसके बाद मूव करते हैं 28 पॉलिटिक क्वेश्चन है। भारतीय संविधान की किस भारतीय संविधान के किस निम्नलिखित भाग में मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख है? मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख है अनुच्छेद 4A। और कितने मौलिक कर्तव्य हैं? 11। पहले 10 थे, उसके बाद एक जोड़ के 11 कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राज्य का राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 35। कितनी होनी चाहिए डियर? 35। क्लियर है, 35 होना चाहिए। जो राज्यपाल होता है वो राज्य मतलब स्टेट का संवैधानिक प्रमुख होता है और मंत्रिपरिषद की सलाह से कार्य करता है, ठीक है। किसकी सलाह से? मंत्री परिषद की सलाह से। जैसे आ, केंद्र में बात करें तो जैसे प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद की सलाह से कार्य करता, उसी प्रकार राज्य में राज्यपाल। क्लियर है। अनुच्छेद 155, ये जो अनुच्छेद है ना, ये आपको याद रखना होगा, ठीक है। 155, 155। तो अनुच्छेद 155 के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। क्लियर, प्रेसिडेंट, ये चीज याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सिख हरकिशन के उत्तराधिकारी थे? याद रखिए गुरु तेग बहादुर, ठीक है, रिपीट हो सकता है क्वेश्चन। अब मैं आपको एक फैक्ट बताता हूं, गुरु तेग बहादुर को औरंगजेब, ठीक है, मुगल शासक औरंगजेब ने इनका सिर कटवा दिया था, ठीक है।
क्यों कटवाया था? इन्होंने बोला था कि अपने बाल, मतलब इन, इनको बोला गया था, गुरु तेग बहादुर को बोला गया था औरंगजेब के द्वारा कि आप लोग इस्लाम धर्म कबूल कर लीजिए। गुरु तेग बहादुर का ये टिप्पणी था उस पर कि हम सिर कटवा सकते हैं लेकिन अपने केश को नहीं। केश मतलब होता है बाल, अपने केश को नहीं कटवा सकते, अपना सिर कटवा देते। तो और आपको लोग को पता हो कि जो औरंगजेब था वो एक क्रूर राजा था और उसने फिर सभी के सामने गुरु तेग बहादुर का हत्या कर दिया था, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन को फिर से कर देता हूँ। निम्नलिखित में से कौन सिख गुरु हरकिशन के उत्तराधिकारी थे? गुरु हरकिशन के उत्तराधिकारी कौन थे? गुरु तेग बहादुर, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस को डैश के लिए जाना जाता है। थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन नंबर किस लिए जाना जाता है? बंगाल के अस्थायी राजस्व व्यवस्था के लिए लॉर्ड कॉर्नवालिस को जाना जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, याद कीजिएगा इसको। बंगाल की अस्थायी राज्य व्यवस्था, राजस्व व्यवस्था के लिए लॉर्ड कॉर्नवालिस को जाना जाता है। नेक्स्ट है आपका 49 समांतर रेखा किन दो देशों के मध्य सीमा रेखा है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डियर। तो उनचासवीं समांतर रेखा किन दो देशों को, किन दो कंट्री के मध्य की सीमा रेखा है? बत्तीस नंबर क्वेश्चन है। तो याद रखिएगा संयुक्त राज्य अमेरिका और Canada, option A. Another questions, La Nina Prashant महासागर पर किस प्रकार से प्रभाव डालती है? इंपॉर्टेंट है। ला नीना प्रशांत महासागर पर किस प्रकार से प्रभाव डालती है? ऑप्शन बी, जल का तापमान कम कर देता है। क्या, कैसे प्रभाव डालता है? जो वाटर होता है उसका जो तापमान होता है उसका टेम्परेचर को लो कर देता है, ठीक है। इससे क्या होता है? प्रशांत महासागर पर प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट है पौधे के किस भाग से जल दालचीनी प्राप्त की जाती है? पौधे की किस भाग से दालचीनी प्राप्त की जाती है? चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, किससे मिलता है? छाल से। Easy question. नेक्स्ट आपका इंसुलिन एक प्रकार का है, क्या है इंसुलिन भाई? इंसुलिन एक प्रकार का क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। तो ये एक प्रकार का क्या है? हार्मोन्स है, ठीक है। इंसुलिन क्या है? हार्मोन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि लाल और हरे रंग के मिश्रण से कौन सा रंग बनता है? लाल और हरे रंग के मिश्रण से कौन सा रंग बनता है?
कौन सा रंग बनता है डियर? लाल और हरे जो नीले रंग हो, ये प्राथमिक रंग कहलाते हैं। इन रंगों के मिलने से बनने वाले जो रंग होते हैं वो द्वितीय रंग कहलाते हैं। ठीक है, कौन सा द्वितीय रंग कहलाते हैं? जब लाल और हरे रंग को मिलाया जाता है तो पीला रंग बनता है। ठीक है, किंतु लाल प्रकाश को हरे प्रकाश में देखने पर काला रंग दिखता है। तो अलग-अलग चीज़ें हैं। अब इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका येलो। ठीक है, जब रेड और ग्रीन को हम मिलाते हैं तो पीला रंग धारण कर लेता है। लास्ट क्वेश्चन, JPEG का संक्षिप्त रूप मतलब फुल फॉर्म, इसका फुल फॉर्म क्या है? ज्वाइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट्स ग्रुप्स। याद कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ये एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। JPEG का फुल फॉर्म पूछा जाता है। फिनिश करते हैं यहाँ पे इस वीडियो को। 20 क्वेश्चन था, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आप लोग बताइए कितना करेक्ट किया आपने। वीडियो को लाइक करना है आपको, शेयर करना है और सब्सक्राइब करते हैं तो बेल आइकन प्रेस कीजिए जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। ठीक है, thank you for watching this video. Next video फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।